दोस्तों जब भी कभी हमें लैप्टॉप लेना होता है तो नॉर्मली हम इस तरीकी के वीडियो ज़रूर देखते हैं कि बेस्ट लैप्टॉप अंडर 40,000, 30,000, 25,000 जो भी हमारे रेंज होती है उसके साब से हम जो है वीडियो ज़रूर देखते हैं लेकिन कई बारे ऐसा होता है कि वो वीडियो देखने के बाद भी हमारे जो डाउट्स हैं वो clear नहीं होते हैं क्योंकि वो 4-5 जो लाप्टॉप बताए जाते हैं उस वीडियो के अंदर हमें थोड़ा सा डाउट यह रहता है कि हमारे लिए कौन सा लाप्टॉप बेस्ट होने तो उसको मैंने अलग कर दिया, दूसरी मैंने एक category बनाए है कि जो business, जो professionals होते हैं, इनको presentations देनी होती है, share market का काम होता है, या फिर कुछ ऐसी activities होती है कि काफी sensitive उसके अंदर हो जाता है, कि business is like कि data important है काफी उनका और काफी हद तक जो safe और secure होना चाहिए उनका laptop, और तीसरी जो category है वो है specialization की तरफ, specialization की अगर मैं बात करने हो, तो को मान लीजिए, आप photoshop इस्तमाल करते हैं, फिर editing के लिए लेना चाहते हैं gaming के लिए laptop लेना चाहते हैं autocad आप इस्तमाल कर रहे हैं, तो ये आपको दे देता हूँ, तो आपका budget अगर इससे अलग है, तो आप वो वीडियोज भी जाके देख सकते हैं, मेरा नाम है संदीब दोस्तों और चानल का नाम है Techvani, बिना वक्त गवाई वीडियो को फटा-फट स्टार्ट करते हैं और मैं आपको detail में हर एक laptop की specification screen पे दिखा दता हूँ ताकि मैं बोलता भी रहा हूँ, तो आप साथ में उसको read भी कर सकें, और आपके लिए काफी easy रहे, तो दोस्तों पहले अगर laptop की बात करना हूँ, तो वो है Lenovo का IdeaPad 330, और ये Intel की Core i5 processor की 8 generation की उपर चलता है, काफी अच्छी speed इसकंदर आपको मिलने वाली है साथ ही आपको 8 GB के RAM का support इसकंदर आपको देखने को मिल जाएगा जिसको आप 12 GB, 16 GB या 32 GB तक बढ़ा सकते हैं, तो काफी अच्छी upgrade आपको देखने को मिलती है, latest आपको processor देखने को मिलता है, 8 generation का 1 TB की आपको hard drive इसकंदर देखने को मिल जाएगी तो काफी अच्छा space आपको इस laptop के अंदर मिल जाता है, दोस्तो इस laptop के अंदर आपको 15.6 inch की full HD screen देखने को मिलने वाली है, साथ में जिसमें anti glare coating आपको देखने को मिल जाएगी तो आपकी आँखों पर जो है वो असर नहीं पड़ेगा अगर आप जादा देर तक भी किसे laptop को इस्तमाल करते हैं, अगर weight की बात करूँ तो तकरीबन 2 kg का इसका weight होने वाला है और 5.5 गंटे का आपको battery backup इसकंदर देखने को मिल जाता है 1 year का आपको इसकंदर आपको warranty मिलने वाली है और Lenovo की warranty के अंदर क्या है कि आपके घर पे आके भी service आपके मिल जाती है साथी service center पे आपको मिली जाती है brand काफी अच्छा है तो after warranty भी मतले एक साल पूरा होने के बाद भी आपको parts easily available हो जाते हैं साथ ही laptop में आपको लगबग सभी ports देखने हो मिल जाएंगे जैसे आपको DVD writer भी आपको देखने हो मिलता है जो read write दोनों करेगा USB C का support आपको देखने हो मिल जाएगा USB 3.0 का support भी आपको देखने हो मिल जाएगा card reader भी आपको देखने हो मिल जाएगा 4-in-1 का, बाकी LAN, Wi-Fi, Bluetooth, webcam वगरा तो आपको मिलने ही वाला है दोस्तों ये laptop जो है आपको 39,300 रुपीज का मिल जाएगा link में नीचे description में देता हूँ, आप जाके पूरी detail उसकी देख सकते हैं, अगर मैं इस laptop की बात करों तो ये students के लिए भी काफी अच्छा है daily users के जो लोग करते हैं, उनके लिए भी काफी अच्छा है और professionals के लिए भी काफी अच्छा है जो की word, excel, powerpoint यूज करते हैं internet यूज करते हैं, साथ में presentations उनको बनानी होती है, speed काफी अच्छी देखने कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी और हम move on करते हैं, अपने next laptop की तरफ दोस्तो अगला laptop भी Lenovo का ही है Lenovo IdeaPad 320E और यह आपको 39,900 रुपीज का मिल जाएगा, जिसके अब आपको core i5 का processor ही देखने को मिलता है 4 GB की सिंदर आपको RAM देखने को मिलेगी और 1 TB की hard drive, जो एक बहुत अच्छी बात है कि इसने आपको 2 GB का Nvidia ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है RAM आप 8 GB, 12 GB आप 16 GB तक अनाम से बढ़ा सकते हैं तो अगर आप gaming का शौक रखते हैं या फिर आप editing का शौक रखते हैं और इसने आपको बाकि सारे ports देखने को मिल जाएं इसे Bluetooth, Card Reader, Wi-Fi, LAN, Modem वगरा तो अपने आप में एक complete laptop है और अगर आप gaming में बिलीव करते हैं editing में बिलीव करते हैं अगर आपको एक ऐसा laptop चाहिए जो आपका अच्छी खासी gaming भी आपको करके देदे 40,000 की range से नीचे में अगर आप इसमें लगबग सभी काम कर पाएंगे surfing वगरा, internet की gaming वगरा और editing वगरा तो ये laptop के लिए आप जा सकते हैं इसका link भी मैं नीचे description में देता हूँ और हम बात करते हैं अभी तीसरे laptop के बारे में दोस्तो तीसरा जो laptop है वो Dell Inspiron का 15 है ये 15 series होती है, exactly model जो है मैं नीचे description में दे दूँगा तो आप click करके redirect हो जाएंगे उस website पे जहां पर भी ये मिलता है ये laptop भी आपको 39,000 की range में देखने हो मिल जाएगा जो कि Core i5 processor में 7th generation में देखने हो मिलता है और अच्छी बात है कि इसकी speed जो है वो 3.2 GHz सथ जाती है जो कि काफी अच्छी speed आपको देखने हो मिल जाएगी 1 TB की सिनरा आपको hard drive देखने हो मिलती है जो कि काफी अच्छा space है 4 GB की आपको RAM देखने हो मिलेगी वेट इसका लगबग 2 KG मतलब कि 2 kg 300 ग्राम के आसपास होने वाला है तो ठीक ठाक सा वेट है इसका क्योंकि इसमें configuration काफी high है AMD का आपको graphic card देखने हो मिलता है तो ये laptop भी कुछ ऐसा है कि आप gaming और editing दोनों कर सकते हैं आद में जो normal का में हो तो इसके अंदर हो ही सकते हैं 39,000 रुपीज की range के अंदर आपको मिल जाएगा और अगर आप live streaming करना चाहते है gaming वगरा की तो भी इसके अंदर possible है अच्छा webcam इसके अंदर लगा हुआ है तो आप इस laptop के लिए भी जा सकते हैं और अब आप move on करते हैं अपने next laptop की तरफ तो दोस्तो अगर आप एक college going student है और काफी लंबे time तक लिए एक laptop चाहते हैं जो कि solid brand का हो तो HP 15 series का ये laptop है B5669TU 38,000 रुपे की range के अदर आपको देखने को मिल जाता है काफी अच्छी सेल चलती रहती है फिलाल करेंट लिए 38,000 की range में है लेकि नॉर्मली आपको जब सेल चल रही होते हैं तो 36 की आसपास पर भी देखने को मिल जाता है इसके अंदर आपको 7th generation का Core i5 processor देखने को मिल जाएगा जो की 2.5 GHz की frequency पर चलता है 3MB की L2 cache memory इसके अंदर देखने को मिल जाएगी HP के laptop से नॉर्मली काफी अच्छा battery backup आपको देखने को मिलता है तो 5-6 गंटे का battery backup आप easily इसके अंदर आप expect कर सकते हो 4 GB की इसके अंदर आपको RAM देखने को मिलेगी और 1 TB की आपको hard drive देखने को मिलेगी दोस्तों इसके अंदर आपको Intel का HD 620 ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा यह एक integrated graphics है तो इसको आप उस तरीकी से मत देखीगा जैसे 2 GB ग्राफिक का या dedicated जो ग्राफिक कार्ड होते हैं उतनी अच्छी performance आपको देखने को नहीं मिलती है 15.6 है इसकी full HD screen आपको देखने को मिल जाएग जिसके अंदर antique layer coating आपको मिल जाती है तो आखो पे इतना जोर नहीं पड़ता है तो अगर आपका daily use है आप student है housewife है या फिर आप normally laptop पे जादा Netflix या Amazon Prime वगरा देखना पसंद करते हैं तो इस laptop के लिए जा सकते हैं HP का brand जो है वो काफी trustful brand है आप इस पर trust कर सकते हैं और long time के लिए चलने के लिए laptop जाने जाते हैं सालों साली laptop चलते हैं तो इस laptop के लिए अगर जा सकते हैं अगर आप एक लंबे time के लिए सोचते हैं कि अभी college में admission ले रहा हूँ हो third year तक भी आराम से चले तो definitely HP के brand पर भरोशा कर सकते हैं मैंने पिछले कई सालों तक laptop जो है use करें काफी सारे laptop यूज़ करें जिन मैंने trustful देखा कि HP का laptop और Dell का laptop definitely ये brand काफी strong brand है तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने ध्यान रखा है कि वो brand में आपके साथ share करना हूँ जो कि brand काफी solid है तो आपने देखा होगा मैंने Dell, HP या Lenovo के laptop लिये हैं हाला कि बहुत सारे brand और भी available होते हैं हाला कि मैं ये नहीं का हूँँगा कि उनमें से कुछ brand solid नहीं है Chromebook वगरा होती है उस पे ना जाए क्योंकि वो उनके लिए अच्छा है जो घर पे सिरफ YouTube या Netflix देखना चाते हैं अगर आपको professional काम करने तो आपको एक proper laptop ही लेना पड़ेगा दूसरी बात यह है कि अगर आपका budget जो है वो उपर जाता है 40,000 रुपे से भी उपर जाता है तो editing के अंदर Macbook काफी अच्छा आपको एक option देखने को मिलेगा हाला कि gaming आप Macbook में इतना अच्छ expect नहीं कर सकते हैं वहाँ पर आपको editing का काम काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा तो budget अगर आपका उपर जा रहा है तो आप Macbook के लिए जा सकते हैं बाकि Windows के laptop की बात करें या Dell, HP, Lenovo की बात करें तो उसके नदर जो 40,000 में best laptop हो सकता है मैं आपको suggest कर दिये हैं उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंदा आगा यार अगर आप मेहनत मेरी पसंदा आरे तो like जरूर करना वीडियो को और subscribe करोगे तो मुझे काफी अच्छा लगेगा इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी ही next वीडियो के अंदर